हेलो फ्रेंड कैसे आप सब आयोप आप लोग सब टीक होगे तो स्वागत करती है यूट्यूब चैनल मेरे ले ब्लोग में तो आज कर ब्लोग कर रही हूं मैं सामको साथ बज़े से तो आज की डिनर में मैं क्या बनाने वाली हूं हूं मैं आपको दिखाऊंगी और इस पेसल आप सबस्ते हुआं मैं किस तरीके से बने रहे हूं और मैं आपको पूरी रसिपी दाओंगी तो आप भी मुझे-कर करने के। पदा ना मैं ने मिक्स्कार्ट कर लिया और यदान यह दही आदीकटोरी दही इसको फैट लिया और यह दो प्याज है थोड़ी अदर रस्द्सन और यह हरी मिर्च लिया पांच हरी मिर्च लिया और यह दो टमाटर एं छोटे टमाटों से उनको मैं Nekar अब यह देखियों एक लाग देखिया है मैं तो जुदा बनाते हैं है यह देखिये यह मसाला गरम मसाला यह थोड़ा मैं यह ले लिए चार से पांच लूंग है और सावक काली मिर्ची और जीरा ये हैं तो अभी मैं इसको डाल के फ्राई कर लेती हूँ इधर ये मेरा तेल गरम हो गया है तो इसमें सावक मसाला डाल तेंगे इसको थोड़ा वूंडेकर है और इसके बाद ये सारी चीज़े में एक साथ डाल तोंगे प्याम बसकल अत्रों खरीड में कि इसको पोड़ा ही चाय करना है इसको पाद इसको पाद में इसमें तमाटर डालेंगे ये कुछ काजू के टुकड़े हैं ये भी मैं इसी के अंदर डाल दोंगी इससे मसाला बहुत अच्छा रंता है तेस्ट भी अच्छा ही आता है और इस टमाटर इस टमाटर भी डाल दोंगी एक मिनट के लिए इनको सारी चीज़ को भूल लेते हैं सॉक्ट होने तक ऐसा नहीं कि मैं काफी इनको ब्राउन करोंगी कुछ नहीं सिर्फ सॉक्ट होने तक टमाटर मैं निकाल लोगी सारा मसाला सारा मसाला अच्छे से गया सॉक्ट हो गए तमाटर यह इसको मैं निकाल लोगी सारा मसाला और निकाल के ठंडा करके यह मुझे मिक्सी में पीसना है तो प्रें यह देखिए मैंने सारी चाप एक बावल में डाल दिये इसके अंदर मैं तीन से चार चमच दही डालूंगी क्योंकि इसमें मैं तो मसाले भी डाकते हैं और अच्छे से मिक्स हो जाएं यह मैं अर्पर नमक डाल दूंगी करम मसाला तोड़ी सी हल्दी आदा चमच लाल मुष्च पावडर एक चमच दनिया पावडर मसाले मैंने इसमें कमी डाले हैं अब इसको कर दूंगी मिक्स क्योंकि हर कोई ऐसे नहीं बनाता है मैं इसमें मसाले लगा कर रखूंगी सॉफ्ट हो जाएगा तहीं से फिर इसकी ग्रेवी के अंदर में डालोंगी चांप की तो इसको मिक्स कर देती हूं इस सारा मसाला ठंडा हो गया है जाल के अंदर में डाल दूंगी उसके बाद इस पीस नाए मेरको आइए मिक्सी में पीस देती हूं में इसको यह देखो शुरा अच्छा बना मसाले में से इच्छी खुष्पवा रही है तो यह मेरा तेल गरम हो गये से मसाला डाल देती हूं प्हुल्ष मेरा बहुन शिकाए ज़ुकाई कि जयादा भुचाले नहीं और प्हुन कोई नियुक्त प्ता दाले हैं जुक्त ज़ल कुपने मासाले नहीं प्हाद अधा नताओं बहुन आपाए कि जादा नाले क्यों गई जादा मसाले में टाल दूगी पहले हैं तो इसके बाद पानी डाल के इसको थोड़ा भून लेंगे उसके पाद में इसमें तही डालोंगी तो देखे फ्रेंड मसाला कितना अच्छा बनाया तेल भी छोड़ दिया और अच्छे से भून चुका है अब इसमें तही डाल दोगी क्योंकि इसके अंदर मैंने काजू भी डाल रही है तो इसलिए मैं ज्यादा निक्स पाल रही हूं कि देखो कितना सुंदर कलर आ रहा है इसका अब बहुत अच्छी बन रही है जिन मसाला मेरा रेटी है इसके बाद डालोंगी इसमें चाप मसाला यह अपनल होता है मिल जाता करीफ मैं एक चमच डाल दिया है और इसके बाद डाल दूगी अब इसमें चाप यह मैंने पहले से मसाला लगा के रखा हुआ था अब इसको चला दूगी मैं और उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के मारी सब्जी रेडी तो फ्रेंट देखिए यह मिल चाप बनके रेडी आप लोग देख रहे होगे तो प्लीज मुझे कमेंट करके बता दिया करो मैं और भी अच्छी आप एक तीक डिस आप लेके आऊंगी मुझ बताया करो कैसी बनाती हूं कैसी नहीं तो बनाती हूं कानिश करती हूं इसको और अच्छे से देखी फ्रेंड मेरी चाप बनके रेडी हैं आप लोग आईए और खाये मैं अंदर खाना शब करती हूं सबके लिए तो उसके बाद आप लोको से मिलती हूं सिल्सकुल तो डोषैंट से नहीं सब्सक्राइब जरूब सब्सक्राइब रहा औरो वीडियो को बने रहना एकश हो इक यू आप लोग ते हैं Studio में प्लीस लाइक चरूल कर देना तब इक लिए बाई गुट नाइट